हेलो फ्रेंड, नमस्कार। मैं आपका दोस्त रंजन। मैं आज आपको बताऊंगा जो भी भाई के पास 114 Injector नहीं है वो कैसे 24 वाल का Cummins इंजन का पंप आते, जो 24 वाल वाला 489 और 528 नंबर का जो पंप आते वो आप कैसे टेस्टिंग करेंगे। 0022 Injector और 009 जो इनलाइन पंप का Injector रहते हैं वो उसमें कैसे टेस्टिंग करेंगे वो दिखाऊंगा फ्रेंड्स। चलिए अभी स्टार्ट करेंगे फ्रेंड्स, चलो। ये देखिए फ्रेंड्स, ये 528 नंबर का पंप है। 528 और 489 का पंप दोनों सेम रहते हैं फ्रेंड्स। अब दोनों का रीडिंग एक ही रखेंगे ना, वो दोनों चलते, ठीक है। ये मैं मशीन पे लगा के रखा हूँ फ्रेंड्स, देखिए। अरे 009 वाला Injector लगाया हूँ फ्रेंड्स, इनलाइन पंप का Injector है ये, जो इसका प्रेशर रहता है 172 से 176 रहता है। और ये 022 का लगाया हूँ एक फ्रेंड्स, इसका प्रेशर 130 प्लस माइनस 3 रहता है। और 114 का 207 प्लस माइनस 3 रहता है फ्रेंड्स, ठीक है। 207 प्लस 3 रहता है, 210 तक चलता है। तो आजकल जो भी चार्ट आ रहे फ्रेंड्स वो पूरा 114 के हिसाब से चार्ट आ रहे। तो बहुत सारे भाई को दिक्कत हो रहा होगा जो डीलर वाले, क्योंकि 114 का Injector एक अस्सी पंचासी हज़ार का एक Injector है, तो 6 लेने के लिए बहुत महंगा जाता। तो बहुत सारे भाई के पास 009 और 022 होंगे, वो हिसाब से कैसे टेस्टिंग करेंगे आपको दिखाऊंगा। ये देखिए उसका चार्ट है 528 है, 114 का चार्ट है, 207 बार प्रेशर है। तो चालू करने पहले क्लॉकवाइज देख लेंगे, क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज आर है। और पंप के नंबर प्लेट में भी रहता है फ्रेंड्स, आर लिखा होगा तो क्लॉकवाइज, एल लिखा होगा तो एंटी क्लॉकवाइज है। ये मैं इनलेट प्रेशर दे दिया हूँ, 0.3 से 0.4 रहता है भी पंप का। और यहाँ पे देखिए डीजल आ रहा है, डीजल आएगा तभी आप आरपीएम बढ़ाएंगे, नहीं तो ऐसा डायरेक्ट स्टार्ट कर दिए मार दिए 600 1000, ऐसा मारने का नहीं। पहले 100 पे चला के डीजल पूरा आने आएगा तो ही आरपीएम बढ़ाएंगे। अभी आइडलिंग पहले देख लेंगे फ्रेंड्स, ये पोजीशन मतलब मार्किंग हमारा 2 में लगा है। ऐसे तो ज़्यादातर 24 वाल का 2 नंबर में ही आता है। तो कभी अगर फिटिंग वाला लड़का इधर उधर कर दिया तो आइडलिंग पहले आइडलिंग में आरपीएम लेके उसका कट ऑफ हो रहा है कि नहीं बराबर देख लेंगे, क्योंकि बाद में अगर पूरा रीडिंग लेने के बाद वो कट ऑफ नहीं होता तो बाद में पोजीशन करके फिर दोबारा रीडिंग मारना पड़ता। तो सबसे पहले हम वैन पंप प्रेशर मिलाएंगे। ये देखिए 1200 आरपीएम में, ठीक है। वन, वन के जी बूस्ट प्रेशर देंगे फ्रेंड्स, 1200 आरपीएम पे 1 के जी बूस्ट प्रेशर। और एक्सीलेटर प्रेस होके रहना, दब के रहना फ्रेंड्स, ठीक है। मैं एक रिंग लगा दिया हूँ, प्रेस करके रहना और प्रेशर कंट्रोल से ये करेंगे, सेट करेंगे। ये देखिए 6.8 रहता है फ्रेंड्स, इसका 6.8 तो मैं 7 के आसपास रखा हूँ। पंप देखिए मेन पंप प्रेशर, ये सप्लाई पंप प्रेशर रखा हूँ 1200 पे, ठीक है। अभी कटिंग लेने के फ्रेंड लेने से पहले फ्रेंड्स 1050 पे एक बार फुल लोड में नज़र डाल देंगे। फाइनल रीडिंग तो बाद में लेंगे क्योंकि आसपास वो रखेंगे उसका।
ठीक है, चार्ट में फोर्टी फाइव दिया है। ये देखिए वन के जी एयर रखा हूँ, तो मैं दस दस पंचा पचास रखता हूँ, थोड़ा बढ़ा के रखता हूँ। ठीक है, ये दस के आसपास रखा हूँ। फिर अभी कटिंग लेंगे, कटिंग स्क्रू लेंगे, बाद में मैं बताता हूँ मैं फ्रेंड्स आप कैसा रखेंगे जीरो बाईस और इसमें जीरो जीरो नाइन के हिसाब से क्या रीडिंग रखेंगे वो रखो, बताऊँगा मैं आगे। पहले मैक्सिमम मिलाएंगे चौदह सौ पच्चीस पे, बुश प्रेशर वन पॉइंट जीरो, चौदह पॉइंट फाइव जीरो है, तो मैं चार रखता हूँ सिंगल स्ट्रोक में। ये देखिए चौदह सौ पच्चीस आर पी एम है सिंगल स्ट्रोक में, वन के जी बुश प्रेशर है। ठीक है, ये देखिए उसका रीडिंग है फ्रेंड्स वन वन फोर अगर Injector के हिसाब से चार सीसी रखता हूँ, और जो भाई के पास जीरो बाईस Injector है वो आप सेवन सीसी रखने का फ्रेंड्स। ठीक है, और zero zero nine inline pump का जो Injector है वो भाई लोग चार सीसी रखेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, मैक्सिमम इतना रखना है। अगर जो आपके पास वन वन फोर Injector नहीं है तो चार्ट के हिसाब से तो नहीं बना सकते, तो सेवन सीसी रखेंगे। कटिंग होने के बाद एल एफ बी मिलाएंगे फ्रेंड्स ग्यारह सौ पचास आर पी एम में, और एल एफ बी ज़रूर मिलाना है क्योंकि बहुत सारे भाई मिलाते नहीं तो गाड़ी में ब्लैक स्मोक आ सकता है एल एफ बी नहीं मिलाएंगे तो। सबसे पहले जो हमारा गवर्नर शाफ्ट जो रॉड है, गवर्नर रॉड वो अंदर करके रखना है। ठीक है, और पहले वैन पंप लेकिन ज़रूर मिलाएंगे, वैन पंप और एयर का प्रेशर जो है वो होना चाहिए, नहीं तो एल एफ बी प्रॉपर मिलता नहीं। और एक्सीलेटर पोजीशन दब के होना, अंदर साइड दबा के रखेंगे, फिर देखिए एक्सीलेटर पोजीशन ऐसा दबा हुआ होना, नहीं तो एल एफ बी आप प्रॉपर मिला नहीं सकते, क्योंकि एल एफ बी जो का बहुत इंपॉर्टेंट रहता है गाड़ी में। ये एक के जी का प्रेशर दिया हूँ, और इसको स्क्रू देखिए अभी मेरा अंदर है, अभी जब मैं खोलूँगा तो वैन पंप प्रेशर जहाँ से मिला है वहाँ से ड्रॉप होगा, कांटा ड्रॉप होगा, तो जहाँ से ड्रॉप होगा फ्रेंड्स वहाँ पे वो टाइट करना है। जहाँ से ड्रॉप होना चालू हो जाएगा वहाँ पे थोड़ा ये करके थोड़ा सा हल्का सा माइनर अंदर लेके टाइट मार देना है उसको। ठीक है, ज़रूर मिलाने का फ्रेंड्स, एल एफ बी से बहुत प्रॉब्लम आता, गाड़ी ब्लैक स्मोक भी मारेगा और गाड़ी कम ज़्यादा कम ज़्यादा एक्सीलेटर में रेस कम ज़्यादा कम ज़्यादा होगा फ्रेंड्स, तो एल एफ बी मिलाएंगे तो हमारा एल एफ बी मिल जाएगा। अभी एल एफ बी मिल गया तो अभी फुल लोड डिलीवरी मिलाएंगे एक हज़ार पचास पे। ठीक है, और एल एफ बी ज़रूर मिलाने का फ्रेंड्स। ये देखिए एक हज़ार पचास फुल लोड के वन के जी बुश प्रेशर रखने का फ्रेंड्स। ये देखिए वन वन फोर के हिसाब से मैं दस रखता हूँ फ्रेंड्स सिंगल स्ट्रोक में। आप जीरो बाईस के अगर है आपके पास तो ट्वेंटी वन रखने का, और जीरो जीरो नाइन अगर है आपके पास तो सत्रह रखने का फ्रेंड्स। ठीक है, फुल लोड में ये रीडिंग रखना है, फिर छः सौ का मिलाएंगे, ठीक है। और चार्ट के हिसाब से रखेंगे तो थोड़ा आपको पिकअप का ये का खिंचाई का माइलेज का प्रॉब्लम आ सकता है, तो दो तीन सीसी में बढ़ा के रखता हूँ। ये छः सौ का आरपीएम है फ्रेंड्स, जीरो बूस्ट प्रेशर वाला। जीरो बूस्ट प्रेशर वाला जो रीडिंग कम ज़्यादा यहाँ से होता है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पे बूस्ट प्रेशर एयर का प्रेशर नहीं रहेगा, तो ऊपर से होता है, ठीक है। ऊपर से इसका डीजल कम ज़्यादा होता है। ये देखिए आठ सीसी रखा हूँ जीरो बूस्ट प्रेशर वाला वन वन फोर के हिसाब से। और आप जीरो बाईस अगर है आपके पास तो सोलह सीसी रखना है, ठीक है। और जीरो जीरो नाइन है तो आप पंद्रह सीसी में रखेंगे, ठीक है। ऊपर वाला जो पच्चीस नंबर बीट से जो होता है वो, ठीक है। अभी पार्सल बूस्ट प्रेशर मिलाएंगे छः सौ आर पी एम में, zero point seventy five air का प्रेशर है फ्रेंड्स, ठीक है। ये ग्यारह सीसी में वन वन फोर के हिसाब से रखता हूँ फ्रेंड्स। आप जीरो बाईस के हिसाब से बीस सीसी रखेंगे और जीरो जीरो नाइन अगर आपके पास है तो सत्रह अठारह रखेंगे, ठीक है। ये ऊपर से होता है। और यहाँ से जो पार्सल वाला जीरो सेवेंटी फाइव वाला जो लो बूस्ट प्रेशर वाला यहाँ से होता है, चक्री से होता है फ्रेंड्स। चक्री नीचे नीचे लेंगे तो डिलीवरी बढ़ता है, ऊपर लेंगे तो कम होता है। जैसे गाड़ी में कभी कभी बोलते हैं मेरा माइलेज वाला सब ठीक है, तो आप वो चक्री को थोड़ा टाइट मार दो तो पिकअप आ जाता है फ्रेंड्स। और उधर जो एक कटिंग से कम ज़्यादा होता, टाइट करेंगे तो कम होता, खोलेंगे तो ज़्यादा होता। और वो तो फुल लोड जो है फ्रेंड्स, तेरह नंबर का जो नट लगा रहता है वो फुल लोड है, वहाँ से डीजल कम ज़्यादा होता मेन। अभी ये आइडलिंग मिलाएंगे फ्रेंड्स थ्री सेवेंटी फाइव में तेरह सीसी दिया है, तो पूरा तेरह तो मैं नहीं रखता हूँ फ्रेंड्स, एक सीसी रखता हूँ, क्योंकि तेरह रखूँगा तो गाड़ी में रेस हो जाता है, ठीक है। एयर का प्रेशर नहीं रहेगा। ये देखिए वन वन फोर के हिसाब से मैं एक सीसी रखता हूँ। अगर आपके पास जीरो बाईस Injector है तो आप दो सीसी रखेंगे, और जीरो जीरो नाइन का भी वही एक सीसी में चल जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये आइडलिंग है, ठीक है फ्रेंड्स। और आइडल का भी कम ज़्यादा अगर आइडल में कभी डायरेक्ट डीजल आता है, कटअप नहीं होता, वो कंडीशन में आप जो गवर्नर शाफ्ट का रॉड है जो उसमें जो होल रहता है वो कोई क्लोज हो गया होगा तो वो कंडीशन में गवर्नर शाफ्ट डाल दो, गवर्नर का जो शाफ्ट बोलते हैं वो डाल देंगे तो कटअप हो जाता है। देखिए ऐसे एक्सीलेटर दबा के छोड़ने पे कटअप होना चाहिए, जो आइडल आप सेट किए वो हिसाब से बूंद बूंद गिरना चाहिए। एक्सीलेटर दे रहा हूँ, छोड़ रहा हूँ तो बराबर वर्किंग हो रहा है। कभी कभी वो डायरेक्ट आ जाता है, वो डायरेक्ट आएगा तो गाड़ी में इंजन रेस हो जाता है फ्रेंड्स, ऑटोमेटिक रेस होता है, नहीं तो ऑटोमेटिक घुर्र घुर्र ऐसे करता है, कम ज़्यादा कम ज़्यादा होता है।
और ये स्टार्टिंग है फ्रेंड्स। स्टार्टिंग अगर कभी कभी आपको फ्रेंड नहीं आया, नया रूटर डाल दिए, सब कुछ कर दिए, नया रूटर डालने के बाद भी नहीं आया, तो अगर पाँच दस का फ़र्क आ रहा है तो गवर्नर शाफ्ट के ऊपर में जो स्लीव रहता है उस स्लीव को थोड़ा आप ग्राइंड कर देंगे, प्लेन कर देंगे तो वो स्टार्टिंग आ जाता है। और दो तीन चार सीसी का फ़र्क है तो स्क्रू प्लग को डाल दो, वो मैच हो जाता है फ्रेंड्स, ठीक है। ये टाइमिंग लॉक है one point twenty five plus minus zero point two है फ्रेंड्स। तो ओके फ्रेंड्स, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में। आज के लिए इतना था, ठीक है फ्रेंड्स, बाय, विदा लेता हूँ आपसे।